जब हम petrol pump पर पहुँचते हैं और गाड़ी में पेट्रोल भरवाना शुरू करते हैं तो आपने बहुत बार नोटिस किया होगा कि जब गाड़ी का टैंक पूरा फिल हो जाता है तो ऑटोमेटिकली nozzle पेट्रोल को फिल करना बंद कर देता है। इस nozzle को कैसे पता चलता है कि टैंक फिल हो गया है और कब पेट्रोल को कट ऑफ करना है, जबकि लीवर प्रेस हो रखा है और पेट्रोल आना बंद हो जाएगा। अमेजिंग बात यह है कि auto cut off की कंप्लीट प्रोसेस इस nozzle के अंदर ही होती है और इसके पीछे की इंजीनियरिंग बहुत ही इंटेलिजेंट तरीके से काम करती है। इस nozzle में यहाँ पर एक छोटा होल दिखाई दे रहा है और इस होल से एक छोटी ट्यूब जुड़ी रहती है जो ऊपर तक जाती है। इस ट्यूब को venturi tube बोलते हैं क्योंकि venturi effect यहाँ पर काम करता है। venturi effect को आसान भाषा में समझते हैं, इस टाइप की एक ट्यूब लेते हैं। यह ट्यूब बीच में से थिन और साइड में से थिक है और इसके नीचे जो तीनों ट्यूब है उसमें हम थोड़ा पानी भर देते हैं। अब इस ट्यूब में एक साइड से एयर को हाई वेलोसिटी से पास करवाते हैं तो जो सेंटर ट्यूब है उसमें वाटर लेवल कुछ ज्यादा ऊपर तक जाता है और साइड के दोनों ट्यूब में बहुत हल्का सा वाटर लेवल चेंज हो रहा है। इसके पीछे रीजन है जो सेंटर की ट्यूब है उसमें वाटर का प्रेशर लेवल चेंज हो रहा है, क्योंकि इस पॉइंट पर प्रेशर डिक्रीज हो रहा है तो यह प्रेशर अपने आप को बैलेंस करने के लिए इधर से एयर को खींचेगा, लेकिन यहाँ पर वाटर है तो वाटर का लेवल ऊपर तक जाने लगेगा। अब इस पॉइंट पर प्रेशर डिक्रीज क्यों हो रहा है, इसके पीछे काम करता है bernoullis principle. मैं आपको ज्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा, लेकिन यदि इसको थोड़ा सा हम आसान भाषा में जान लेंगे तो आपके दिमाग के दरवाजे खुल जाएंगे साइंस के फील्ड में। आपको पता है यह जो पूरा यूनिवर्स है बैलेंस्ड है। यदि इसके साथ में हम कुछ छेड़छाड़ करते हैं तो उसका रिएक्शन हमें जरूर दिखाई देगा। यदि आज आप सक्सेसफुल नहीं हो तो आपको अपने कॉलेज टाइम की गलती याद आ रही होगी कि काश उस टाइम सही से पढ़ लेते, और आपके पास्ट की मिस्टेक को आज आपको बैलेंस करना पड़ रहा है ज़्यादा तकलीफ उठाकर। और साइंस इस चीज़ को अपनी लैंग्वेज में कहती है कि एनर्जी को ना ही क्रिएट किया जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। और बर्नौलीज का प्रिंसिपल भी इसी प्रिंसिपल को काम में लेता है। जब हम एयर को हाई वेलोसिटी के साथ में किसी नैरो एरिया में से पास करवाते हैं तो वहां पर एयर प्रेशर डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि हमने वेलोसिटी बढ़ाई है तो प्रेशर तो डिक्रीज होगा ही बैलेंस करने के लिए, और यह डिक्रीज हुआ प्रेशर नीचे से एयर को ऊपर की तरफ पुल करेगा जिससे वाटर लेवल बदलेगा। अब साइड में जो दो और ट्यूब है उसमें वाटर लेवल कम चेंज हो रहा है। इसके पीछे रीजन है जो आपको मैं बोलता हूँ वह आप अभी करो। आप हवा में फूंक मारो, आप देखोगे कि ज़्यादा से ज़्यादा एक मीटर दूरी तक जाएगी, क्योंकि यहाँ पर एरिया बहुत ज़्यादा बड़ा है। अब एक छोटी पतली ट्यूब लेकर उसमें उसी स्पीड से फूंक मारो, बस थोड़ा सा गैप रखना पाइप और आपके मुंह के बीच में, और अब आप देखोगे आपकी जो हवा का प्रेशर है वह कम से कम दो से तीन मीटर तक चला जाएगा, क्योंकि वाइड एरिया में एयर की वेलोसिटी कम इंक्रीज हो रही है तो प्रेशर भी यहाँ पर कम ही डिक्रीज होगा। अब वापस चलते हैं अपने nozzle पर और venturi effect को अप्लाई करके देखते हैं। nozzle में ऊपर की तरफ स्टॉपर लगा रहता है जो एक स्विच की तरह काम करता है और स्प्रिंग लोडेड होता है।
जब इस पर पेट्रोल का प्रेशर आता है तो यह कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है और पेट्रोल पाइप से आगे की तरफ टैंक तक जाता है। इस पाइप में जो venturi tube है इसी में लो प्रेशर क्रिएट होता है, यह आगे की तरफ से ओपन रहती है और यह venturi tube ऊपर जाकर स्टॉपर से कनेक्टेड रहती है कुछ इस तरीके से, और स्टॉपर के साइड में कुछ ऐसे होल बने रहते हैं। अब स्टॉपर के पास में जो होल बने हैं उनसे एक तो पाइप जाती है इधर इस venturi tube के पास में और एक पाइप यहाँ से ऊपर की तरफ जाती है इस सील पैक्ड चैम्बर में। जब पेट्रोल भरना शुरू करेंगे तो इस लीवर को ऊपर की तरफ पुल करेंगे, जिससे वाल ओपन हो जाएगा और पेट्रोल कुछ इस तरीके से आगे की तरफ बढ़ेगा। यहाँ पर जो स्प्रिंग मैकेनिज्म है ये एकदम पैक और कवर्ड रहता है, तो पेट्रोल इसके साइड में से ही निकलता है, इसको टच नहीं करता है। और आगे बढ़कर पेट्रोल इस स्टॉपर पर फोर्स लगाता है तो स्टॉपर ओपन होता है और पेट्रोल आगे की तरफ जाने लगेगा स्पीड में। जैसे ही पेट्रोल स्पीड में जाएगा तो यहाँ पर जो होल है इनमें प्रेशर डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा, जैसे हमने venturi tube में देखा था ठीक वैसा। और प्रेशर कम होगा तो यह बाहर से हवा को अंदर की तरफ खींचना शुरू कर देंगे इस venturi tube से कुछ इस तरीके से। लेकिन इस nozzle में venturi tube की डिजाइन कुछ इस टाइप की होती है। जो इधर वाली ट्यूब है यह nozzle में इस पाइप के साथ में यहाँ पर लगी रहती है और जो साइड वाली ट्यूब है वह ऊपर सील पैक्ड चैम्बर में जाती है। इस कंडीशन में यदि एयर को स्पीड में पास करवाया जाए इस ट्यूब से तो यहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट होगा और लो प्रेशर इस ट्यूब से एयर को ऊपर की तरफ खींचने लगेगा, क्योंकि इधर तो पानी भरा हुआ है। अब यदि इस ट्यूब को मैं पैक कर दूं, हवा ना जाने दूं, तो सिंपल सी बात है अब की बार वाटर लेवल इंक्रीज होगा सेम पहले की तरह। तो ठीक ऐसा ही nozzle के साथ में होता है। जब तक petrol tank फिल नहीं होता तब तक इस venturi tube से एयर ऊपर जाती रहेगी और जैसे ही टैंक फिल होगा तो यह होल भी बंद हो जाएगा पेट्रोल की वजह से और हवा ऊपर नहीं जाएगी। अब आगे का मैकेनिज्म बड़ा ही इंटरेस्टिंग है तो ध्यान से देखना, पर उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो आपको बतानी है। इंडस्ट्री इंजीनियरिंग से रिलेटेड जितने भी टूल्स होते हैं उन सभी में Moglix डॉट कॉम ने एक्सपर्टीज हासिल कर रखी है। यहाँ पर आपको घर के अप्लायंसेज जैसे mixture grinder, induction stove, fan, इन सबसे लेकर ऑफिस के लिए chair, security camera, printer, laptop और इंडस्ट्रियल एंड कंस्ट्रक्शन टूल जैसे welding machine, drill machine, safety tool, इनके अलावा हेल्थ केयर और एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने भी टूल्स है सब बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी के अवेलेबल है और इनकी खास बात है ऑन टाइम डिलीवरी करते हैं। यदि आप Moglix ऐप से Order करते हो तो फर्स्ट Order पर आपको Coupon Code LifeAda यूज करने पर हंड्रेड रुपीज का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। ऐप और वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एक बार विजिट जरूर से कीजिएगा। Now back to the point. Stopper के पास में जो लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है वह इस ट्यूब से तो हवा खींच नहीं पाएगा क्योंकि पेट्रोल ने बंद कर दिया, तो जो ऊपर की तरफ इस सील पैक चैम्बर में ट्यूब जा रही है इससे हवा को खींचने की कोशिश करेगा। लेकिन मैं आपको कब से बोल रहा हूं कि यह तो एकदम सील पैक चैम्बर है, तो इस प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन निकाला गया। इस चैम्बर के नीचे की तरफ एक डायफ्राम लगा रहता है, जब चैम्बर में vacuum क्रिएट होगा तो डायफ्राम ऊपर की तरफ उठेगा। इस डायफ्राम के साथ में कुछ ऐसा मैकेनिज्म बना रहता है, यह भी साथ में ऊपर की तरफ उठेगा और इस मैकेनिज्म के नीचे एक रोड लगी रहती है।
जब लीवर को ऊपर की तरफ किया जाता है पेट्रोल फिल करने के लिए तो इस वाल के ऊपर एक स्प्रिंग होती है जो लीवर को वापस नीचे की तरफ फोर्स लगाती है। बेसिकली यहाँ पर लीवर और फलक्रम मैकेनिज्म होता है। जब लीवर को ऊपर करते हैं तो इस वाल पर लगी स्प्रिंग लोड होना शुरू होगी और यह अपना फोर्स लीवर के इस पॉइंट पर लगाएगी, जिसकी वजह से इधर साइड में स्प्रिंग का मैकेनिज्म बना रहता है, यह नीचे की तरफ आने की कोशिश करेगा कुछ इस तरीके से। अब यह मैकेनिज्म नीचे आ गया तो वाल ओपन ही नहीं होगा और petrol tank में जाना शुरू ही नहीं होगा। तो इस मैकेनिज्म में ऊपर की तरफ बॉल बियरिंग लगे रहते हैं। तो जब लीवर को ऊपर करते हैं तो उस टाइम इन बॉल बियरिंग के बीच में जो डायफ्राम की रोड है वह फंस जाती है और इस लीवर मैकेनिज्म को नीचे नहीं आने देगी, जिसकी वजह से यह वाल आसानी से ओपन हो जाएगा। अब जैसे ही टैंक फिल होगा तो जो लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है वह इस चैम्बर में से हवा खींचने की कोशिश करेगा और यह चैम्बर तो सील पैक है, जिसकी वजह से डायफ्राम ऊपर की तरफ उठेगा और डायफ्राम ऊपर की तरफ उठेगा तो इसके नीचे लगी रोड बॉल बियरिंग को फ्री कर देगी और जैसे ही बॉल फ्री होगी तो यह अंदर की तरफ चली जाएगी और यह लीवर नीचे की तरफ आ जाएगा और इसकी स्प्रिंग लोड हो जाएगी। जब लीवर नीचे की तरफ आएगा तो इधर से वाल क्लोज हो जाएगा और पेट्रोल आना बंद हो जाएगा। तो आप देखोगे कि यह लीवर तो ऊपर की तरफ ही है, फिर भी पेट्रोल को इस डायफ्राम वाले मैकेनिज्म ने बंद कर दिया। तो जब लीवर को नीचे करते हैं तो यह जो स्प्रिंग लोड हो रही है यह वापस इस लीवर को ऊपर की तरफ ले जाएगी और फिर से डायफ्राम के नीचे लगी रोड इस लीवर को ब्लॉक कर देगी। इस तरीके से venturi tube में जो लो प्रेशर डिक्रीज हो रहा है उसकी हेल्प से nozzle tank में भर रहे पेट्रोल को ऑटोमेटिकली सेंस कर लेता है और auto cut off हो जाता है। अब आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन है, आज के टाइम में तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक सेंसर अवेलेबल है, फिर भी venturi effect को काम में क्यों लिया जाता है? दोस्तों हमें आपके सपोर्ट की सख्त जरूरत है, आप चैनल को ज्वाइन करके हमें सपोर्ट कर सकते हो और एनिमेशन की दुनिया में आप आना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, आप सीखने में इंटरेस्टेड हो तो हम आपको सिखाने में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे। इसके अलावा वीडियो आपको कैसा लगा जरूर से कमेंट बॉक्स में बताना। Thank you दोस्तों।